जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का success world MCQ चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बिहार डीएलएड परीक्षा 2023 के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्रश्नों को लेकर आए हैं। तो आप सभी पूरा सेशन को ध्यानपूर्वक देखें। तो जल्दी जल्दी से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए सेशन की शुरुआत करते हैं आज के प्रश्नों से। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से क्या नई आर्थिक नीति का अंग नहीं है? बिल्कुल आपके एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है। चलिए आप सभी लाइव चैट में आंसर बताएंगे। निम्नलिखित में से क्या नई आर्थिक नीति का अंग नहीं है? तो देखिए दोस्तों, नई आर्थिक नीति के अंग कौन-कौन से हैं? तो निजीकरण है, वैश्वीकरण है और उदारीकरण है। लेकिन राष्ट्रीयकरण जो है ये नई आर्थिक नीति का अंग नहीं है। तो जो ही बच्चे सी बता रहे हैं आपका बिल्कुल सही जवाब है, याद रखिएगा। दूसरा प्रश्न है, भारत में करेंसी नोट कौन जारी करता है? चलिए आप सभी दूसरे प्रश्न के लिए आंसर बताएंगे। और देखिए दोस्तों, आपको लाइव चैट का ऑप्शन तभी मिलेगा जब आप लोग क्लास को क्लास टाइमिंग पर ही अटेंड करेंगे। और क्लास का टाइमिंग है साढ़े सात बजे से। याद रखिएगा, डेली शाम साढ़े सात बजे से इस चैनल पर बिहार डीएलएड परीक्षा के लिए क्लास होता है, तो आप सभी टाइमिंग को जरूर ध्यान रखें। तो भारत में करेंसी नोट जो है कौन जारी करता है? तो बिल्कुल सही आंसर दिए हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई के द्वारा जारी किया जाता है। अगर एग्जाम में पूछे कि सिक्का जो है, और साथ में याद रखना है एक रुपये के नोट, जितने भी सिक्के हैं और एक रुपये के नोट है कौन जारी करता है? तो वित्त विभाग जारी करता है। तो दोनों फैक्ट को जरूर ध्यान रखिए। किसने कहा मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है? चलिए आप सभी तीसरे प्रश्न के लिए आंसर बताएंगे। और देखिए ये प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ प्रश्न है, तो इसे आप सभी जरूर ध्यान रखें, एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो बिल्कुल सही आंसर दिए हैं। ये किसने कहा है? तो हार्टले विदर्स ने। याद कर लीजिए, हार्टले विदर्स ने। भारत की आर्थिक व्यवस्था कैसी है? बिल्कुल टॉप लेवल का प्रश्न है, आंसर बताएंगे। भारत में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था है?
तो याद कर लीजिए, सही जवाब है डी ऑप्शन, भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है। आपसे पूछा जा सकता है अमेरिका में कैसी अर्थव्यवस्था है, तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है अमेरिका में। ब्रिटेन की बात करें तो ब्रिटेन में भी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है। समाजवादी अर्थव्यवस्था कहाँ है, एक उदाहरण दीजिए, आपसे पूछे पूछेगा एग्जाम में, तो याद रखिएगा समाजवादी अर्थव्यवस्था का उदाहरण है रूस। और साम्यवादी अर्थव्यवस्था के उदाहरण पूछे तो चीन देश में है साम्यवादी अर्थव्यवस्था। तो इन सभी फैक्ट को जरूर ध्यान रखें। निम्न में कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? सभी ऑप्शन को ध्यानपूर्वक पढ़िए। निम्न में कौन बहुराष्ट्रीय कंपनी है? तो देखिए फोर्ड मोटर्स हो गया, सैमसंग, कोको कोला, ये सभी जो है बहुराष्ट्रीय कंपनी है। सही आंसर है डी ऑप्शन। निम्नलिखित में से कौन सी छोटे पैमाने का उद्योग है? चलिए छह के लिए आंसर बताएंगे, ऑप्शन को सही से पढ़िए। तो यहाँ पे छठे प्रश्न का आंसर क्या होगा? बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं खिलौना उद्योग। ये जो है सबसे छोटे पैमाने का उद्योग है। भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना स्थित है। और देखिए दोस्तों, प्रत्येक स्टूडेंट को लाइव चैट में आंसर बताना है, तभी आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन होगा। तो बिल्कुल सही आंसर दिए हैं सी ऑप्शन, डिगबोई में है भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना। थायरॉक्सिन का स्रावन कहाँ होता है? बिल्कुल एक नंबर का प्रश्न है, फटाफट से आप सभी आंसर देते जाइए। थायरॉक्सिन का स्रावन कहाँ से होता है? तो देखिए इस प्रश्न का आंसर जो बच्चे ए बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है थायराइड से। यकृत की बात करें तो ये मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत ग्रंथि। रक्त को शुद्ध करने वाला अंग कौन सा है? चलिए नौ के लिए फटाफट से आंसर कीजिए। रक्त को शुद्ध करने वाला अंग कौन सा है? देखिए यहाँ पे है रक्त, तो रक्त का पीएच मान पूछ सकता है, सात दशमलव चार होता है और ये क्षारीय प्रकृति का होता है। तो यहाँ पे जो भी बच्चे डी बता रहे हैं आपका बिल्कुल सही जवाब है किडनी है। भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? चलिए दस के लिए आंसर बताएंगे और इस प्रश्न पर आप सभी स्टार लगा के रखिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। भोजन का पाचन किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो अभी याद कर लीजिए, भोजन का जो पाचन है ये कैसी अभिक्रिया है? उपचयन अभिक्रिया है, याद रखिएगा।
प्रकाश वर्ष इकाई है। बिल्कुल बच्चों वाला प्रश्न है, आंसर बताएंगे। और देखिए दोस्तों, आपके जितने भी प्रश्न सही होते हैं आप लोग कॉपी में लिख कर रखिए और सेशन के लास्ट में आपको अपना अपना स्कोर कमेंट करके हमें ज़रूर बताना है। मैं सभी के स्कोर को चेक करूंगा। तो प्रकाश वर्ष जो इकाई है दूरी की इकाई है, एम्पियर मात्रक है। तो बारह नंबर का आंसर क्या होगा? एम्पियर किसका मात्रक है? सही जवाब है विद्युत धारा का मात्रक है एम्पियर। इनमें से कौन दो बार देश का उपराष्ट्रपति बना? तो चलिए देखिए यहाँ पे आंसर क्या होगा। इनमें से कौन दो बार देश का उपराष्ट्रपति बना? तो याद रखिएगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो सही जवाब है सी ऑप्शन। भारत में इस्पात संयंत्रों के संदर्भ में इनमें से कौन सा युग्म सही है? चलिए चौदह के लिए आंसर बताएंगे। और देखिए यहाँ से आपको और भी दो से तीन प्रश्न बताते हैं, सभी को ध्यान रखिए। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कौन सा युग्म सही है। तो देखिए बोकारो की बात करें तो सबसे पहले ध्यान रखिए ये बिहार में नहीं है। बोकारो कहाँ है? तो ये झारखंड में है और इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ चौंसठ में रूस देश के सहयोग से। दुर्गापुर की बात करें तो ये उड़ीसा में नहीं है, ये पश्चिम बंगाल में है और इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ उनसठ में। सलेम की बात करें तो ये तमिलनाडु में है, ये बिल्कुल सही है। और राउरकेला की बात करें तो ये पश्चिम बंगाल में नहीं है, राउरकेला उड़ीसा में है और इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ उनसठ में जर्मनी देश के सहयोग से। तो इन सभी फैक्ट को जरूर याद रखें, एक प्रश्न यहाँ से एग्जाम में पूछेगा। तो यहाँ पे सही जवाब है सी ऑप्शन सलेम तमिलनाडु। भारतीय नृत्य रूपों का संदर्भ निम्न में से किसमें मिलता है? तो आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, भारतीय नृत्य रूपों का संदर्भ जो है नाट्य शास्त्र में मिलता है। A brief history of time पुस्तक किसने लिखी है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पुस्तक है, आंसर कीजिए। A brief history of time किसने लिखी है? तो सही जवाब है स्टीफन हॉकिंग, याद रखिएगा। मूगा रेशम भारत में इनमें से किस राज्य से संबंधित है?
तो सत्रह के लिए आंसर बताएंगे क्या होगा? तो सही जवाब है असम से संबंधित है। इनमें से कौन सा भारतीय नागरिक का मौलिक अधिकार नहीं है? देखिए मौलिक अधिकार की बात करें, वर्तमान में छः मौलिक अधिकार है और इसे अमेरिका देश के संविधान से लिया गया है। मौलिक अधिकार को किस भाग में बताया गया है? तो भाग तीन में मौलिक अधिकार है और अनुच्छेद बारह से लेकर पैंतीस तक में मौलिक अधिकार के बारे में बताया गया है। मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन वर्तमान में छः है। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन, संपत्ति का अधिकार जो है ये अब मौलिक अधिकार नहीं है, इसे अब बना दिया गया है कानूनी अधिकार और इसे रखा गया है अनुच्छेद तीन सौ ए में। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है, जिसमें कौन-कौन शामिल है? तो उन्नीस नंबर का आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, संसद के दोनों सदनों के सदस्य शामिल है। Doctor APJ Abdul Kalam missile complex में स्थित है। चलिए आंसर बताएंगे। तो सही जवाब है ए ऑप्शन, हैदराबाद में स्थित है doctor APJ Abdul Kalam missile complex. Hyderabad किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो ये मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है। वंदे मातरम गीत किसने लिखा है? देखिए दोस्तों, वंदे मातरम जो है भारत का राष्ट्रीय गीत है और वंदे मातरम को पहली बार अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता में गाया गया था और इसके रचयिता कौन है? तो बंकिम चंद्र चटर्जी है। और जनगण मन की बात करें तो जनगण मन को पहली बार उन्नीस सौ ग्यारह में गाया गया था कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में और इसके रचयिता है रविन्द्रनाथ टैगोर। तो इन सभी फैक्ट को जरूर ध्यान रखें। भारत में राष्ट्रीय रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों भारत में राष्ट्रीय रेल संग्रहालय जो है नई दिल्ली में स्थित है। तो सही जवाब है ए ऑप्शन, नई दिल्ली। गांधी जी ने किस आंदोलन में करो या मरो का नारा दिया था? चलिए तेईस के लिए आंसर बताएंगे। और दोस्तों जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ आप सभी सेशन को दिल से लाइक करें और सेशन को अधिक से अधिक जरूर शेयर करें।
तो सही जवाब है भारत छोड़ो आंदोलन। देखिए, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? तो 1942 में हुआ था और इसी आंदोलन में महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा दिया था। असहयोग आंदोलन कब हुआ था? 1920 में और असहयोग आंदोलन को वापस लिया गया था 1922 में। चौरी चौरा हत्याकांड के कारण सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था 1930 में। अब आप लोग कमेंट करके बताएंगे पूना समझौता कब हुआ था। इनमें से कौन सा विटामिन सी में सबसे समृद्ध स्रोत है? यानी कि बोला जा रहा है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन है जिसमें विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो बिल्कुल सही आंसर दिए हैं आंवला। याद रखिएगा, विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होती है, याद रखिएगा। और विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक अम्ल। भारत में राजकोषीय नीति खाली स्थान द्वारा बनाई गई है। चलिए 25 के लिए आंसर बताइए, एक भी प्रश्न फालतू नहीं है, बिल्कुल आपके एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है। तो सही जवाब है ए ऑप्शन, वित्त मंत्री। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब अपनाया गया था? तो देखिए दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया था, याद रखिएगा। और भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो पिंगली वेंकैया ने, इसे भी जरूर ध्यान रखें। गीत गोविंद किसने लिखी? तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है, गीत गोविंद को लिखा है जयदेव ने। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस फाइबर को सेलुलोज पुनर्योजित फाइबर के रूप में भी जाना जाता है? तो देखिए, ये जाना जाता है रेयॉन को। तो जो ही बच्चे डी बता रहे हैं आपका बिल्कुल सही जवाब है। स्वतंत्र भारत में राज्य की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? आंसर बताएंगे, स्वतंत्र भारत में राज्य की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो जो ही बच्चे सरोजनी नायडू बता रहे हैं आपका बिल्कुल सही जवाब है श्रीमती सरोजनी नायडू। तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? चलिए तीस के लिए आंसर कीजिए फटाफट से, तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? देखिए इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा और टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो तुगलक वंश का संस्थापक था गयासुद्दीन तुगलक। खाली स्थान ने महाकाव्य रामचरितमानस की रचना की, यानी रामचरितमानस की रचना किसने की है आपको बताना है।
तो बिल्कुल सही आंसर दिए हैं तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना की है। एमआरआई स्कैनर पर निम्नलिखित में से कौन सा बल लागू होता है? एमआरआई। फटाफट से आंसर बताएंगे। तो इसमें जो बल लागू होता है याद रखिएगा चुंबकीय बल। तो बी ऑप्शन आपका सही जवाब है, इसको मार्क करके रखिए। संविधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो दोस्तों सही जवाब है सी ऑप्शन, हैदराबाद। राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? चलिए चौंतीस के लिए आंसर बताएंगे फटाफट से। तो दोस्तों राज्य की कार्यपालिका शक्ति जो है ये किसमें निहित होती है? तो याद रखिएगा राज्यपाल में। राज्यपाल बनने के लिए उम्र सीमा जो है 35 वर्ष है। राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है? तो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। जनगणना का महाविभाजक वर्ष माना जाता है। तो देखिए दोस्तों जनगणना का महाविभाजक वर्ष जो है 1921 को माना जाता है। सौरमंडल का सबसे बड़ा एवं भारी ग्रह कौन सा है? तो चलिए यहाँ से आपको और भी तीन से चार प्रश्नों को बताते हैं। सबसे बड़ा ग्रह पूछे बृहस्पति है, सबसे छोटा पूछे तो बुध है। सूर्य से सबसे नज़दीक पूछे बुध ग्रह है, पृथ्वी से सबसे नज़दीक पूछे शुक्र ग्रह है। सबसे गर्म ग्रह पूछे शुक्र ग्रह है। देखिए भले ही सूर्य से सबसे नज़दीक बुध है, लेकिन सबसे गर्म ग्रह जो है ये शुक्र ग्रह है, याद रखिएगा। और एक पूछा जाता है कि टाइटन जो है ये किस ग्रह का उपग्रह है? तो याद रखिएगा शनि का है। लाल ग्रह किसे कहते हैं? तो मंगल को। विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों विश्व जनसंख्या दिवस प्रत्येक वर्ष 11 जुलाई को मनाया जाता है। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है। तो देखिए जनसंख्या का अध्ययन क्या कहलाता है? तो डेमोग्राफी। डेमोग्राफी में जनसंख्या का अध्ययन किया जाता है। हुंडरू जलप्रपात निर्मित है।
तो हुंडरू जलप्रपात जो है ये किस पर निर्मित है? तो स्वर्ण रेखा नदी पर निर्मित है। तो जो ही बच्चे ए दिए हैं आपका बिल्कुल सही जवाब है। आखिरी प्रश्न है, जोग या गरसोप्पा जलप्रपात का नया नाम क्या है? सबसे पहले ध्यान रखिए ये जलप्रपात जो है किस नदी पर है? तो शरावती नदी पर है। राज्य पूछे तो कर्नाटक राज्य में है ये जलप्रपात और इसका नया नाम है महात्मा गांधी जलप्रपात। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। सेशन पसंद आया हो तो सभी लोग सेशन को लाइक करें और अधिक से अधिक सेशन को जरूर शेयर करें।